हेलो एब्रिवन वेल्कम टू आट ओफ इंप्रोवर्टिनाइं उस दिन मैंने आपको ये वला बताया था शीफ स्टिच की पास-पास में ऐसे तीन लाइन्स हमें लगानी है तो उसके बाद हमें जो निडल है वो यहां सी निकालनी है फिर हेले कि अचाल आटिस सैड हमें निडल को लेंकि के जाना है ति इसैड से इस पॉइंट पर ही हमें निडल को लेंकि जाना है और यह हमारा शीफ स्टिच बनके रैडी हो जाएगा उस दिन मैंने आपको यह वाला जो स्टिच है वो पताया था तो इसे हम ऐसे भी बना सकते हैं इसे हम ऐसे भी बना सकते हैं यह देखिए एक स्टिच लगाया मैंने स्ट्रेट ऐसे दूसरा थोड़ा दूर लगाया तीसरा और दूर थोड़ा से फिर यहीं से हमें लेनी है नगल फिर इसमें से पास करेंगे संट से फिर इस व्ले पॉइंट से हमें हम इस से इस व्ले पॉइंट को लिक हैं यह दिखिए यह मारा दूसरा जो मेठिडी हुए वह बनके रेटी हो इंबसक्रित का यह सेक इक अब और कैसे बना सकती है एक यहां से जैसे हमने स्टिच लगाया na स्ट्रीट चोटा सा फिर यहां से एक बड़ा स्टिक्श लगाया दिखिए ऐसे थे इस फिर यहां से एक चोटा सािब स्टिच्च लगाया पिर यहां से निडल को निकालेंगे और इस साइड हमें निडल को लिखी जाना है स्टिच सेम ही है मतलब बनाने का तरीका जो है वो सेम ही है बस यह जो लाइन से हम लगाते हैं पहले यह चोटी बड़ी आप कर सकते हो एक यह इस मेथड से बन गया और एक आप इस तरह से भी बना सकते हो बड़ा स्ट्रेट स्टिच फिर थोड़ा उससे चोटा फिर उससे चोटा फिर उससे चोटा निडल फिर सेंटर में से निकालेंगे इस से निडल ले जाएंगे यहां से उसी पॉइंट पर हमने निडल को लेके जाना है यह देखिए इन सभी तरीकों से आप जो है शीव स्टिच वो बना सकते हों इसे बटरफ्लाइ स्टिच भी बोलते हैं इस वोले स्टिच को वो यह चार तरह के जो शीव स्टिच हैं वो बता दिये हैं तो इन चार तरीकों से आप जो शीव स्टिच हैं वो बना सकते हो अबर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें फैमली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि आपको मेरे वीडियो कैसे लग रहे हैं तो थेंक्यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो थेंक्स लोट